नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे स्वस्थ होंगे और अपने अपकमिंग एग्जाम CHSL 2020 और CGL 2020 के लिए अच्छे से पढ़ रहे होंगे। आपको पता होगा कि आपका एग्जाम 4 अगस्त से शुरू हो रहा है और आज 24 तारीख है, यानी अभी आपके पास 10 दिन सेफ है। अगर आप इन 10 दिनों को अच्छे से यूटिलाइज कर लेते हैं तो आपका स्कोर 20 नंबर से 30 नंबर इन्हेंस हो सकता है। बस आपको क्या करना है, उन चीज़ों को ध्यान से सुनिएगा। और ये वीडियो इस वजह से बना रहा हूँ क्योंकि मेरे पे लगभग 7 से 8 लोगों के मैसेज आए थे इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे कई सारे लोगों के कमेंट थे कि 10 दिनों में मैं बहुत डाइवर्ट हो रहा हूँ, मैं क्या करूँ। सबसे पहले अब आपको कोई नई चीज़ नहीं पढ़नी है, मैथ्स में बस आप प्रैक्टिस करिए previous year papers का, मैंने करवा रखा है। अगर आपने देख लिया बहुत अच्छी बात है। अगर आपको लगता है कि वीडियो प्लेबैक स्पीड, अगर कोई वीडियो देख भी रहे हैं मेरी भी वीडियो, तो प्लेबैक स्पीड 2 पे करिएगा, वैसे देखिएगा, क्योंकि आपका 15 मिनट में मैंने कोई सेट सॉल्व करवा रखा होगा तो 7 मिनट में 25 प्रश्न देख लेना, तो वो आपके लिए फायदेमंद होगा। दूसरी चीज़, अगर मैं रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस के लिए बात करूँ तो जीएस के लिए जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं पूरे साल या जब से तैयारी कर रहे हैं, उन चीज़ों को मैंने यही बता रखा था जब एक महीने वाली स्ट्रेटजी बताई थी कि आपको लास्ट के 10 डेज केवल और केवल रिवीजन करना है। तो जीके में आप नई चीज़ कुछ भी नहीं पढ़ेंगे। आपका स्टेटिक पोर्शन जैसे है डैम्स इटसेट्रा, मेरी जीके स्ट्रेटजी वाली वीडियो देख लीजिएगा, उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। और नृत्य कौन कौन से हैं, अभी रिसेंट में कोई फिल्म फेस्टिवल हुआ है वो कहाँ पे हुआ है, कौन सी फिल्म को कौन सा अवार्ड मिला है, कौन सी बुक आई है, ये सारे इंपॉर्टेंट जो कोर करंट के टॉपिक्स बनेंगे और जो स्टेटिक का इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो सारी चीज़ें पढ़ लीजिएगा। जैसे कौन सा दर्रा कहाँ पे है, है ना, पास कौन सा कहाँ पे है, कौन सी रिवर सबसे लंबी, कौन सी रिवर का, मतलब ये वाला स्टेटिक पोर्शन मैंने इंपॉर्टेंट शेयर कर रखा वो देख लीजिएगा। दूसरी चीज़ रीजनिंग में जो आपका जैसे कैलेंडर क्लॉक के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। जो फार्मूले थे, जो डाइस थे, डाइस का कोई कॉन्सेप्ट था कि अगर इतने फलक को रंग दिया जाए, इतने फेसेस को रंग दिया जाए और इतने इसको इतने पार्ट में काटा जाए तो कितने फेसेस पे एक कलर होगा, ये सारी चीज़ें। क्लॉक के कितने एंगल, मतलब आ, मिनट और घंटे की सुई के बीच में कितने डिग्री का एंगल होगा, ये सारी जो फार्मूले, यानी रीजनिंग में जिन फार्मूलों को आपको रिवाइज करना है वो फार्मूले। अगर मैं इंग्लिश की बात करूँ तो सारे रूल्स और वोकैब्स, अब इन 10 दिनों में केवल और केवल रूल्स और वोकैब करने हैं और मॉक टेस्ट ना भी दो चलेगा, लेकिन क्योंकि मॉक अगर आपको लगता है इन 10 दिनों में दोगे और आपका एवरेज स्कोर 130-40 रह रहा है, अगर आपका 120 आ जा रहा है या 110 आ जा रहा है तो आप डिमोरल हो जाएंगे और आपका नंबर मिनिमम 10 से 15 नंबर आपके एग्जाम में कम हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आपका स्कोर अच्छा आ रहा था तो, तो मॉक दीजिएगा, अगर नहीं आ रहा था कोई ज़रूरत नहीं इस टाइम मॉक देने की। बस आपको फोकस्ड किस पे रहना है, previous year paper पे। मैंने बता दिया इंग्लिश के लिए ओकैप्स और रूल्स का जो भी आपने नोट्स बनाया है या जो भी बुक पढ़ी है उसी का रिवीजन करेंगे, कोई नई बुक नहीं लेंगे। मैथ्स में मैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज भी करवा रहा हूँ। मेरी वीडियो 30 मिनट की होती है मैक्स टू मैक्स, या 35 मिनट की होती है, जिसमें मैं 20 प्रश्न करवाता हूँ जो आपके SSC CGL CHSL CPO में पूछे गए प्रश्न उन्हीं की एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में मैं करवाता भी हूँ। तो वो सारे वीडियो को आप प्लेबैक स्पीड दो यानी 2x पे देख लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। नोट्स बनाने की कोई जरूरत नहीं, अगर आपको लगता है कोई फार्मूला इंपॉर्टेंट तो उसको 2-4 बार कॉपी पे लिख लीजिएगा, वो हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप अपना टाइम यूटिलाइज करिए। जैसे मेरी कोई आपने देखा होगा कि मेरी कोई भी वीडियो आती है, जैसे डीआई मैंने करवाया था, डीआई में मैंने 60 क्वेश्चन शायद बावन मिनट में करवा दिए थे या और कम में, आप उसको प्लेबैक दो पे करके तो आप 60 टाइप के क्वेश्चंस देख लेंगे। तो ये सारी चीज मैं कह रहा हूँ, इसके लिए आपको CHSL 2019, CGL 2019, CPO 2020, CGL mains, IB और फेज 8, ये सारे पेपर्स करके जाने हैं, क्योंकि अगर ये करके चले गए तो इन्हीं में से डेफिनेटली आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। मैंने टॉपिक वाइज भी करवा रखे हैं, अगर आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक में दिक्कत है तो वो वाला टॉपिक कर लीजिएगा। बाकी अगर आपने कहीं और से करा है तो वही नोट्स रिवाइज करिएगा, फिर केवल मेरी एक्सपेक्टेड वाली सीरीज करिएगा। बाकी प्रीवियस ईयर आप I hope आपने किया होगा। और अगर जो लोगों को लग रहा है उनकी बात कर लेते हैं, जिनको लग रहा है कि मैथ्स में उनका स्कोर 30 रह रहा है तो क्या 50 आ जाए, बिल्कुल आ सकता है। बस आपको 10 दिनों में जो फार्मूले आपने पढ़े हैं, 30 को 50 लाने के लिए नहीं, 30 को 40 बनाओ, 40 को फिर 50 बनाओ, तो 30 को 40 तो मिनिमम बना सकते हो। कैसे? आपने जो फार्मूले पढ़े हैं, जो टॉपिक्स पढ़े हैं, उनको रिवाइज करिए, उनमें से गलती ना हो। मतलब सिली मिस्टेक्स अगर आप कम कर लेते हो, जो आपके एग्जाम में सिली मिस्टेक्स हो जाती हैं वो अगर आप कम कर लेते हो, और सिली मिस्टेक्स आपको ये भी बता दूं मैं कि आपके उन्हीं टॉपिक्स में सिली मिस्टेक होती है जो जिस पे आपकी कमांड बहुत अच्छी होती है, जो आपको लगता है सबसे अच्छे से आता है, तो उन क्वेश्चंस को गलत ना करके हम 10 से 15 नंबर अपना बढ़ा सकते हैं। तो ये सब हमारे हाथ में है। इन 10 दिनों में आपको उन चीज़ों पे काम करना है कि सिली मिस्टेक्स ना हो, ये सारी चीज़ें। तो जो टॉपिक्स आपने पढ़ रखा है जिन पे आपको कॉन्फिडेंस है, एग्जाम में करते टाइम ऐसा लगता है कि बहुत पहले पढ़ा था, तो वो वाले टॉपिक्स का आप रिवीजन करने का टाइम आ गया, ठीक है। तो इन 10 दिनों में बस आपको रिवीजन करना है, रिवीजन करना और रिवीजन करना है, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई डाउट है, कभी आप टेंस्ड फील करो या कुछ भी, इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर देना या आप यहीं कमेंट कर देना, मैं कोशिश करूंगा कि आपको पॉजिटिव रखूं और 10 दिन बाद जो आपका एग्जाम है मैं एनालिसिस करवा के सब कुछ खत्म कर दूंगा। 300 क्वेश्चन की सीरीज जो चल रही है उसमें 4 सेट प्रोवाइड कर दिए हैं। आज किसी कारणवश सेट नहीं आ पाएगा क्योंकि आ, कई सारी प्रॉब्लम्स है, और बाकी चीज़ें आपको मैं बताता रहूँगा, कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। बाकी।